नमस्कार दोस्तों, आप सबों का स्वागत है बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा के लिए सामाजिक विज्ञान का अति महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न। दोस्तों 10 मिनट का कम ही समय लगेगा, आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें अगर आप बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा देने जा रहे हैं तो। पहला प्रश्न है, जलियांवाला बाग हत्याकांड किस तिथि को हुआ? जलियांवाला बाग हत्याकांड किस तिथि को हुआ? तो इस प्रश्न का उत्तर अगर आप ऑप्शन को यानी ए समझ रहे हैं तो बिल्कुल सही समझ रहे हैं, 13 अप्रैल 1919 ईस्वी को हुआ था। अगला प्रश्न है, लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ? लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ? तो लखनऊ समझौता 1916 ईस्वी को हुआ है। ऑप्शन नंबर को सही है, 1916 ईस्वी को लखनऊ समझौता हुआ है। अगला प्रश्न है, रंपा विद्रोह कब हुआ? रंपा विद्रोह कब हुआ? तो रंपा विद्रोह भी 1916 में ही हुआ है। तो लखनऊ समझौता और रंपा विद्रोह 1916 ईस्वी में हुआ है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है आपका, डांडी यात्रा की शुरुआत कब हुई? डांडी यात्रा की शुरुआत कब हुई? तो 12 मार्च 1930 ईस्वी को, 12 मार्च 1930 ईस्वी को डांडी यात्रा की शुरुआत हुई थी। अगला प्रश्न है आपका, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटा। महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटा? तो 1915 ईस्वी में, 1915 ईस्वी में लौटा। अगला प्रश्न है, प्रथम विश्व युद्ध कब आरंभ हुआ? प्रथम विश्व युद्ध कब आरंभ हुआ? तो 1914 ईस्वी में। प्रथम विश्व युद्ध कब आरंभ हुआ? 1914 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, इटली एवं जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध निम्न में कौन था? तो इटली एवं जर्मनी के एकीकरण का विरुद्ध था ऑस्ट्रेलिया। ऑप्शन नंबर गो सही है, ऑस्ट्रेलिया था। अगला प्रश्न है, रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन किसने किया? तो रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन बिस्मार्क ने किया। ऑप्शन नंबर गो सही है, बिस्मार्क ने किया। अगला प्रश्न है आपका, कावूर की मृत्यु किस वर्ष हुई? कावूर की मृत्यु किस वर्ष हुई? तो अठारह सौ बासठ ईस्वी में हुआ, अठारह सौ बासठ ईस्वी में हुआ। अगला प्रश्न है आपका, रूस में जार का अर्थ क्या होता है? रूस में जार का अर्थ क्या होता है? तो ऑप्शन नंबर घो, रूस का सम्राट। रूस में जार का अर्थ क्या होता है? रूस का सम्राट। अगला प्रश्न है, कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? तो जर्मनी में। अगला प्रश्न है, आदि शासन का पहला प्रयोग कहाँ हुआ था? तो रूस में। यूरोपियन समाजवादी कौन नहीं था? Karl Marx. War and peace किसकी रचना है? तो ऑप्शन नंबर खो बिल्कुल सही है, टाई। अगला प्रश्न है, बोल्शेविक क्रांति कब हुई? बोल्शेविक क्रांति कब हुई? तो नवंबर 1917 ईस्वी में। बोल्शेविक क्रांति कब हुई है? नवंबर 1917 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, लाल सेना का गठन किसने किया? लाल सेना का गठन किसने किया? तो ट्रोट्स्की ने किया, ऑप्शन नंबर घो। अगला प्रश्न है, लेनिन की मृत्यु कब हुई? लेनिन की मृत्यु कब हुई? तो 1924 ईस्वी में लेनिन की मृत्यु हुई। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय संघ की प्रथम अंतर्राष्ट्रीय संघ की स्थापना कब हुई? प्रथम अंतर्राष्ट्रीय संघ की स्थापना कब हुई? तो 1775 ईस्वी में, 1775 ईस्वी में। द्वितीय अंतर्राष्ट्रीय संघ का सम्मेलन निम्न में कहाँ हुआ? पेरिस में। द्वितीय अंतर्राष्ट्रीय संघ का सम्मेलन निम्न में कहाँ हुआ? पेरिस में। अगला प्रश्न है, मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? तो 1 मई को। मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? 1 मई को। अगला, हिंद चीन क्षेत्र में कौन सा देश आते हैं? हिंद चीन क्षेत्र में कौन सा देश आते हैं? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका काम्बोडिया, वियतनाम, लाओस। अगला प्रश्न है, अंकोरवाट का मंदिर कहाँ स्थित है? अंकोरवाट का मंदिर काम्बोडिया में है। प्रश्न है, हिंद चीन पहुँचने वाले प्रथम व्यापारी कौन थे? हिंद चीन पहुँचने वाले प्रथम व्यापारी कौन थे? तो पुर्तगाली था। अगला प्रश्न है, हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी कहे जाते हैं। हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी कहे जाते हैं क्लोन। गिरमिटिया मजदूर बिहार के किस क्षेत्र से भेजे जाते थे? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका गिरमिटिया मजदूर बिहार के पश्चिमी क्षेत्र से भेजे जाते थे। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है कि सिकंदर कहाँ का निवासी था? सिकंदर कहाँ का निवासी था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा यूनान का था। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न है कि सन अठारह में सर्वप्रथम भूमिगत रेल की शुरुआत किस देश में हुई? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, लंदन में अठारह में सर्वप्रथम भूमिगत रेल की शुरुआत हुई लंदन में। ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला प्रश्न देखिए, सेफ्टी लैंप का आविष्कार किसने किया? सेफ्टी लैंप का आविष्कार किसने किया? तो हेम्फ्री डेवी ने किया। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम किस देश में हुई? औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम इंग्लैंड में हुआ था। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, सम वैज्ञानिक समाजवाद का प्रतिपादन किसने किया? वैज्ञानिक समाजवाद का प्रतिपादन किसने किया? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, कार्ल मार्क्स ने। वैज्ञानिक समाजवाद का प्रतिपादन किसने किया? कार्ल मार्क्स ने। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में कौन औद्योगिक क्रांति का कारण नहीं था? तो धर्म सुधार आंदोलन ये औद्योगिक क्रांति का कारण नहीं था। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत में पहली जूट मिल कहाँ स्थापित की गई? भारत में पहली जूट मिल कहाँ स्थापित की गई? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका बंगाल में। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, राजगुरु को फांसी की सजा कब दी गई? राजगुरु को फांसी की सजा कब दी गई? 1931 ईस्वी को राजगुरु को फांसी की सजा दी गई थी, 23 मार्च 1931 को। अगला प्रश्न है, तीनकठिया प्रणाली किससे संबंधित है? तीनकठिया प्रणाली किसानों पर लागू हुआ था। तीनकठिया प्रणाली लागू हुआ था किस पे? किसानों पर हुआ था। ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला प्रश्न है, खिलाफत आंदोलन किसके द्वारा शुरू किया गया था? खिलाफत आंदोलन किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो महात्मा गांधी के द्वारा शुरू किया गया था। ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न है, वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? तो दयानंद सरस्वती ने दिया था। ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न है, बंकिम चंद्र ने किस रचित किया है? किसे रचित किया है? बंकिम चंद्र ने किसे रचित किया है? तो राष्ट्रीय गीत। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है, रंपा विद्रोह कब हुआ था? रमैया रंपा विद्रोह कब हुआ था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा रंपा विद्रोह 1916 ईस्वी में हुआ था। ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न है, जलियांवाला बाग हत्याकांड किस तिथि को हुआ था? जलियांवाला बाग हत्याकांड किस तिथि को हुआ था? 13 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को हुआ था। ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न है, कांग्रेस पार्टी का लाहौर अधिवेशन कब हुआ था? कांग्रेस पार्टी का लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था। ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला प्रश्न है आपका, जनेवा समझौता किस वर्ष हुआ था? जनेवा समझौता किस वर्ष हुआ था? तो उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी सही है। हिंद चीन में कौन राष्ट्र शामिल नहीं थे? हिंद चीन, हिंद चीन में कौन राष्ट्र शामिल नहीं थे? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका चीन। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। अंकोर वाट का मंदिर किस देश में बनाया गया था? अंकोर वाट का मंदिर किस देश में बनाया गया? तो कंबोडिया में। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, विश्व में समाजवादी शासन की स्थापना सर्वप्रथम किस देश में हुई? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा रूस में, रूस में। अगला प्रश्न देखिए, कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही। प्रश्न है विश्व में, प्रश्न है विश्व में समाजवादी शासन की स्थापना सर्वप्रथम किस देश में हुई? विश्व में समाजवादी शासन की स्थापना सर्वप्रथम किस देश में हुई? तो रूस में। ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न है, कार्ल मार्क्स का जन्म, कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? तो जर्मनी में। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है, रूस में नई आर्थिक नीति एनईपी की शुरुआत किसने की? रूस में नई आर्थिक नीति की शुरुआत किसने की? तो लेनिन ने की थी। ऑप्शन नंबर बी सही है, लेनिन ने। अगला प्रश्न है, समाजवादी घोषणा पत्र के लेखक थे? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा कार्ल मार्क्स। अगला प्रश्न है, लाल सेना का गठन किसने किया था? लाल सेना का गठन किसने किया था? तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, ट्रॉट्स्की ने। अगला प्रश्न देखिए, रक्त एवं लोह की नीति का अवलंबन किसने किया था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, बिस्मार्क ने। किसने किया था? बिस्मार्क ने लोह, रक्त एवं लोह की नीति का अवलंबन किया था बिस्मार्क ने। बिस्मार्क ने। अगला प्रश्न है, यंग यूरोप की स्थापना किसने की थी? यंग यूरोप की स्थापना किसने की थी? मेजनी ने। यंग यूरोप की स्थापना किसने की थी? मेजनी ने। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है कि महाराष्ट्र में भूकंप, महाराष्ट्र में भूकंप आने का मुख्य, मुख्यतः था, महाराष्ट्र में भूकंप आने का मुख्य था तो कोयना बांध। ऑप्शन नंबर डी सही है, कोयना बांध के कारण महाराष्ट्र में भूकंप आता है। अगला प्रश्न है, बिहार में भयंकर भूकंप कब आया था? बिहार में भूकंप आया था 1934 में। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन प्राकृतिक आपदा नहीं है? तो इनमें बाढ़ प्राकृतिक आपदा है, हिंसा नहीं है, यह मानव के द्वारा किया जाता है, भूकंप प्राकृतिक है, सुखाड़ प्राकृतिक है। तो इसमें पूछ रहा है कि आप प्राकृतिक आपदा नहीं है, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन प्राकृतिक आपदा नहीं है? तो इनमें से कौन प्राकृतिक आपदा नहीं है? तो आतंकवाद हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। सुनामी का प्रमुख कारण क्या है? सुनामी का प्रमुख कारण क्या है? समुद्र में भूकंप आना। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। भूकंप किस प्रकार की आपदा है? भूकंप किस प्रकार की आपदा है? तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, प्राकृतिक। अगला प्रश्न है, भोपाल गैस सदृश किस प्रकार की आपदा है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका वायुमंडलीय। यह मानव जनित कहीं कहीं होगा दोस्तों, लेकिन इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका वायुमंडलीय। अगला प्रश्न है, भूकंप का मापन किसके द्वारा होता है? भूकंप का मापन किसके द्वारा होता है? तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, रिएक्टर स्केल से। तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छे प्रश्न थे। अगर आप यहाँ तक आए हैं तो आप इसे एक बार और देखें और इसे अच्छे से याद कर लें, क्योंकि ऐसा ही प्रश्न पूछा जाएगा आपको सामाजिक विज्ञान बिहार बोर्ड में। तो दोस्तों अगर आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें। धन्यवाद।